जिसका मान जा चुका उसको वो गुरु क्या करता है। उसको कहना जचता है जो उर की बात नहीं जानता। ये संसारी लोग, इनको नहीं पता आप क्या कर रहे हैं, मैं क्या अपराध कर रही हूँ। संसारियों को, बेचारों को क्या पता। आप बता देंगे तो हमारे अंदर की स्थिति ऐसी ऐसी है तो वो मानेंगे या नहीं मानेंगे। तो उसको कहना जचता है जो जानता नहीं, उसको कहना जचता नहीं जो सब जानता है। तो इसीलिए मैं तुम्हें क्या बोलूं, <laughs> मैं जो बोलूंगा भी ना, इतना दुष्ट हूं कि आधा छिपा कर बोलूंगा, आधा नहीं मानते हुए बोलूंगा। इसीलिए मुझसे तो बुलवाओ मत, तुम तो सब जानते हो, तुम सब जानते हो। इसलिए मेरी दुर्दशा को देखकर अपने आप मेरा हिसाब करो, मेरी हालत तुम अच्छी तरह जानते हो। अब मेरी हालत अनुसार मैं तुमसे कहने जा रहा हूं कि तुमने सदा खरों को अपनाया है। निर्मल मन जन सो मोहि पावा, मोहि कपट छल छिद्र ना भावा। तेषाम नित्याभियुक्तानाम, जो नित्य अभियुक्त हैं उनको मैं अपनाता हूं। जो निर्मल मन वाले छल कपट रहित हैं वो मेरे हैं। तो ये है खरे खरे लोग तुम्हारे। तो तुम्हारा दर्शन, तुम्हारी सेवा ये खरे लोग करते हैं। तुम्हारे दरबार में सब खरे हैं और मैं ठहरा खोटा। लेकिन संसार में भी यही रीत है, संसार में भी बुरे लोगों से कोई प्यार नहीं करता, अच्छे लोगों से सब प्यार करते। भगवान के यहाँ भी भगवान कहते हैं अच्छा मुझे चाहिए, खोटे को मैं क्या करूं, मैं नहीं अपनाता खोटे को। तो संसार में भी वही रीत, श्याम सुंदर के यहाँ भी वही रीत, लेकिन गुरु के यहाँ वो रीत नहीं है।
तो नंद कुमार स्वरूप गुरु वो खोटों को अपनाता है, क्योंकि वो वैद्य है, वो इलाज करेगा, वो जीने का साहस देगा। जीने का साहस। जब हम अपराध करते हैं तो हम अपने आप से ही लज्जित हो जाते हैं, अपना ही मुंह शर्म से झुक जाता है, अपने आप से ही ग्लानि में घुटते रहते हैं, अपने आप से ही अंदर ही अंदर घृणा होती है। ऐसे घृणित को कौन अपनाएगा? ना श्याम सुंदर, ना संसार वाले। लेकिन गुरु वो व्यक्तित्व है, वो मां स्वरूप, वो राधा रानी स्वरूप, वो गुरु, वो ऐसा व्यक्तित्व है कि वो साधक के अपराधों को ना देखते हुए, अपराधों की पुनरावृत्ति ना हो इसके लिए मार्गदर्शन करते हुए गुरु पुनः उसे मान प्रदान करता है। ध्यान दीजिएगा, जिसका मान चला गया, ना वो भगवान के सामने खड़ा हो पाता है, ना संसार में खड़ा हो पाता है, ऐसे श्रीहीन को मान दिलाने वाला, श्री दिलाने वाला वो गुरु है। डाकू रत्नाकर कहता है नारद से, हे गुरुदेव, किसको मुंह दिखाऊं, मैंने इतनी हत्या की है, ना मैं बीवी के सामने जा सकता हूं, ना मैं अपने माता पिता के सामने जा सकता हूं, अब तो जी करता है मर जाऊं। तो मान किसने दिलाया? गुरु ने। नारद ने कहा, अरे ये थोड़े ही उपाय है, ये उपाय नहीं, तुझे मनुष्य जन्म मिला है, ठीक है, तुझसे अपराध हुए हैं, लेकिन हर अपराध का प्रायश्चित है, इसी जन्म में प्रायश्चित करो। यदि मानव देह नष्ट करोगे और फिर चौरासी में मानव देह ही नहीं मिला तो और मरोगे, क्या करोगे? इसीलिए मरने से पहले पश्चाताप पूर्वक आंसू बहाओ, अपने अपराधों को स्वीकार करते हुए उनकी कृपा की याचना करो, कृपा की भीख मांगो, उपाय उनके पास है।
तो गुरु ही है जो मान दिलाता है, जो साहस देता है, और फिर जिसका मान जा चुका उसको वो गुरु क्या करता है? ऐसा मान दिलाता है कि साधु बना देता है, कि सारा जगत उसको मान देता है। जो नर होई चराचर द्रोही, आए सभय शरण तकी मोही। तजी मद मोह कपट छल नाना, करऊ सद्यते ही साधु समाना। साधु बना देता है। सूरदास को वैश्यागामी कहते थे, साधु हो गए। सारी दुनिया सूरदास के पद गाती, सिर झुकाती। तुलसीदास स्त्री प्रेमी कहलाते थे, वही तुलसीदास को मान दिया जा रहा है। सारी दुनिया रामायण गाती है, पंडित अपना पेट पालता है। तो जब स्वीकार कर लेता है साधक मन से और गुरु की सही सही शरणागति करते हुए पश्चाताप पूर्वक आंसू बहाता है और पुनः अपराध ना करने की ठान लेता है, दृढ़ संकल्पित हो जाता है, तो फिर गुरु पूरी सहायता करता है। लेकिन यदि बार-बार पुनरावृत्ति होगी तो ये मत समझना कि उनकी कृपा सदा बरसती रहेगी। उनके दरबार के भी अपने कुछ कानून हैं। आप ढिटाई करते रहेंगे और सोचेंगे आपको कृपा मिलेगी, तो ऐसा नहीं समझना। फिर उनके कानून दूसरे हो जाते हैं कि यदि आप जान जान कर अपराध कर रहे हैं तो फिर कृपा नहीं मिलेगी, फिर दंड मिलेगा। फिर ऐसा दंड कि ना मानव देह मिलेगा, ना उपासना का अवसर मिलेगा, फिर वो भारी दंड होता है। तो गुरु ही एक ऐसा व्यक्तित्व है जो हमारी स्थिति को समझता है, हमारा मार्गदर्शन करता है, हमारी गिरी स्थिति से हमें उठाता है। तो खोटे को अपनाने वाला गुरु, एक बार, दो बार, पचास बार आपने हमें समझाया, फिर भी हमने वही किया। इतने मन के गुलाम हैं कि वही कर रहे हैं। बार बार गुरु बता रहा है मनुष्य जन्म के लिए ये जरूरी है, इसको करो। हम ठीक उसका उल्टा करते हैं और चाहते हैं गुरु की कृपा मिले। कैसे देगा बेचारा कृपा, कैसे करे? तो प्रभु करता हूं गलत, चाहता हूं अच्छे फल। ये हम मनुष्यों की ना रीत है। हम मनुष्य ऐसे अजीब स्वभाव के हैं कि हम करते गलत हैं लेकिन उसका दंड नहीं भोगना चाहते, फल अच्छा चाहते। अच्छा करोगे अच्छा फल मिलेगा। तो प्रभु मैं तो प्रयत्न पूर्वक पाप किए जा रहा हूं, अब जान जान के पाप कर रहा हूं, इसीलिए क्षमा मांगने का भी मेरा कोई अधिकार नहीं, मैं दंड के लायक हूं। अच्छा दंड दीजिए मुझको ताकि भविष्य में मुझसे ऐसी गलती ना हो जो मैं बार-बार गलती करके अपने मानव देह को बर्बाद कर रहा हूं। फिर भी प्रभु यदि मैं गिड़गिड़ाना भी चाहूं, यदि अपने पापों को स्वीकार करते हुए पश्चाताप भी करना चाहूं, तो तुम ही तो हो जिसके सामने कर सकता हूं, क्योंकि हम जैसे पतित के रखवार आप ही हैं। आपको छोड़ के हमें अपनाने वाला जगत में और कौन है।